नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका all in one study channel में। यदि आपने 12th कंप्लीट कर लिया है और आप अपना करियर मेडिकल के क्षेत्र में बनाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे बेस्ट पंद्रह medical degree course के बारे में। ये मोस्ट डिमांडिंग कोर्स है, इसका मार्केट में काफ़ी ज़्यादा डिमांड है और सबसे बड़ी बात तो ये है कि आप इन कोर्सेज़ को बिना NEET exam क्वालिफाई किए हुए कर सकते हैं। NEET जैसे कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम देने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हैं। इनमें से कोई भी कोर्सेज़ के अंदर सिंपली डायरेक्ट भी एडमिशन ले सकते हैं या मेरिट बेसिस पे या कुछ एंट्रेंस एग्ज़ाम भी कंडक्ट कराए जाते हैं हर एक कॉलेज के द्वारा, वो आप आसानी से क्लियर कर सकते हैं और आप एडमिशन ले सकते हैं। इनमें से कोई भी कोर्स करने के बाद आप आसानी से मेडिकल के क्षेत्र में अपना करियर बना सकते हैं और काफ़ी अच्छी सैलरी अर्न कर सकते हैं। मेडिकल सेक्टर में डॉक्टर के अलावा और भी कई सारे टेक्नीशियन होते हैं। हॉस्पिटल में डॉक्टर का बहुत ज़रूरत होता है, छोटे से लेकर बड़े हॉस्पिटल और डॉक्टर तक बिना टेक्नीशियन के डॉक्टर पेशेंट को ऑपरेट नहीं कर पाते हैं। आप अक्सर हॉस्पिटल जाते होंगे तो आपने देखा होगा डॉक्टर के अलावा और कई और कई सारे डिपार्टमेंट के लोग होते हैं उसमें। दोस्तों, जो भी पंद्रह कोर्स हम आपको आगे बताएंगे वो मोस्ट डिमांडिंग कोर्स है, इसका मार्केट में काफ़ी अच्छा डिमांड है और जॉब स्कोप इसके अंदर बहुत अच्छा है। आप इनमें से कोई भी कोर्स करते हैं तो आप आसानी से कहीं भी किसी भी हॉस्पिटल में जॉब कर सकते हैं और आप तीस हज़ार से लेकर एक लाख पर मंथ तक आप सैलरी अर्न कर सकते हैं। और यदि आप इसके अंदर हायर स्टडी करते हैं तो आप लाख दो लाख के तक सैलरी अर्न कर सकते हैं। इसके अलावा आप विदेश में भी आसानी से जॉब कर सकते हैं। जॉब स्कोप की कोई कमी नहीं है मेडिकल के सेक्टर में। इनमें से कोई भी कोर्स करने के लिए ज़्यादा फीस की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप बहुत कम फीस में इन कोर्सेज़ को कर सकते हैं। तो दोस्तों, देरी किस बात की, चलिए अब आपको जल्दी से बेस्ट पंद्रह Medical course आपको बताते हैं। जो भी पंद्रह कोर्स हम आपको बताएंगे उन सभी कोर्स का क्वालिफिकेशन यानी योग्यता सेम है। टेन प्लस टू पास होना चाहिए फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी या फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ के साथ, और साथ ही मिनिमम मार्क्स 45% या 50% मिनिमम मार्क्स होना चाहिए 12th में। और कई कॉलेज तो आर्ट्स वाले स्टूडेंट को भी इनमें से कुछ कोर्स ऑफ़र करते हैं, इन्हीं में से कुछ कोर्स ऑफ़र करते हैं जो हम आपको आगे बता देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं बेस्ट पंद्रह degree courses after twelfth. Number one पे है बी एस इन फिजियोथेरेपी, जिसको बी पी टी के नाम से भी जाना जाता है। इसका ड्यूरेशन होता है फोर ईयर। फोर ईयर में ही आपका इंटर्नशिप वगैरह इंक्लूड होता है। यदि आप फिजियोथेरेपी कोर्स करते हैं बी पी टी, तो आप इन कोर्सेज को करने के बाद आप पेशेंट को एक्सरसाइज के जरिए पेशेंट को ट्रीटमेंट कर सकते हैं। अक्सर आप हॉस्पिटल जाते होंगे तो वहाँ फिजियोथेरेपिस्ट डॉक्टर को देखा होगा कि वो एक एक्सरसाइज के जरिए पेशेंट को ट्रीटमेंट करते हैं और साथ ही आप मेडिसिन्स का भी यूज करते हैं कुछ। और नंबर सेकेंड पे है B S in medical lab technician, जिसको बी एम एल टी के नाम से जाना जाता है। इसका भी ड्यूरेशन सेम है, फोर ईयर का ड्यूरेशन है। इसी में आपका ट्रेनिंग वगैरह हो जाता है, इंटर्नशिप वगैरह। यदि आप मेडिकल टेक्नीशियन कोर्स करते हैं तो इसके बाद आप मेडिकल लैब टेक्नोलॉजिस्ट बन जाते हैं और आप टेस्ट के जरिए पेशेंट को बॉडी से आप सैंपल लेते हैं और टेस्ट के जरिए पता करते हैं कि पेशेंट के अंदर किस चीज़ का बीमारी है, किस टाइप का बीमारी है, और आप उस टेस्ट के ज़रिए पता लगा लेते हैं कि पेशेंट के अंदर किस टाइप का बीमारी है और आप रिपोर्ट तैयार करके वो डॉक्टर के पास भेजते हैं तो वो डॉक्टर को पता चलता है कि पेशेंट के पास फ़लाने बीमारी है। तो इसका भी जॉब स्कोप काफ़ी अच्छा है मेडिकल लैब टेक्नोलॉजिस्ट का। यदि आप इसके बारे में डिटेल जानना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल पर जा कर के देख सकते हैं। सारे कोर्सेज के बारे में फुल्ली डिटेल वीडियो अपलोड है। नंबर थर्ड पे है BSc in cardiac care technician. इसका भी ड्यूरेशन फोर ईयर का होता है, इसी में इंटर्नशिप वगैरह होता है। यदि आप कार्डियक केयर टेक्नीशियन का कोर्स करते हैं तो आपको हार्ट और लंग्स से रिलेटेड, हार्ट से स्पेशली हार्ट से रिलेटेड आपको स्टडी कराया जाता है इसके अंदर। और आपको यदि हार्ट से रिलेटेड कोई भी पेशेंट आता है तो उसको आपको केयर करना होता है। यदि पेशेंट को हार्ट से रिलेटेड सर्जरी वगैरह होता है तो उसको आपको फुल्ली केयर करना पड़ता है। जो भी ओटी को आपको केयर करना पड़ता है, ऑपरेशन से रिलेटेड जो भी इक्विपमेंट वगैरह होता है उस सब का साफ़ सफाई और सर्जरी के दौरान इक्विपमेंट वगैरह देना होता है डॉक्टर को, और आपको हेल्प करना होता है डॉक्टर को सर्जरी के दौरान। इसका भी काफ़ी अच्छा स्कोप है हॉस्पिटल में। नंबर फोर्थ पे है BSc in operation theatre technician, जिसको बीओटीटी के नाम से भी जाना जाता है। इसका भी ड्यूरेशन फोर ईयर का है, इसी में इंटर्नशिप वगैरह इंक्लूड होता है। यदि आप बीओटीटी कोर्स करते हैं BSc in operation theatre technician, तो आप ओटी में वर्क कर सकते हैं ऑपरेशन थिएटर में, यानी कि आप सर्जरी, जो भी सर्जरी होता है पेशेंट का, तो आप सर्जरी के दौरान पेशेंट डॉक्टर को हेल्प कर सकते हैं सर्जरी करने में। और साथ ही ओटी को रख रखाव, ओटी में कौन सी मेडिसिन रखनी है, कौन सी मेडिसिन नहीं, एक्सपायर मेडिसिन को हटाना है, और इक्विपमेंट वगैरह को साफ़ सफाई और सर्जरी के दौरान इक्विपमेंट वगैरह देना होता है डॉक्टर को, आपको हेल्प करना होता है सर्जरी के दौरान। नंबर फिफ्थ पे है बीएससी इन डायलिसिस टेक्नीशियन। इसका भी ड्यूरेशन फोर ईयर का होता है, इसी में इंटर्नशिप वगैरह इंक्लूड है। और यदि आप डायलिसिस टेक्नीशियन का कोर्स करते हैं तो आप डायलिसिस अक्सर देखे होंगे, किडनी से रिलेटेड जो डायलिसिस वगैरह होता है उसी से रिलेटेड आपको स्टडी कराया जाता है। और इसका डायलिसिस टेक्नोलॉजी का काफ़ी अच्छा स्कोप है मार्केट में, आप इन कोर्सेज़ को कर सकते हैं और मेडिकल के सेक्टर में आप अपना करियर बना सकते हैं। डायलिसिस टेक्नोलॉजी कोर्स करते हैं तो किडनी से रिलेटेड जो भी पेशेंट आते हैं उनको आपको स्पेशली ट्रीटमेंट करना होता है। नंबर सिक्स पे है बीएससी इन एनेस्थेसिया टेक्नोलॉजी। इसका भी ड्यूरेशन फोर ईयर का होता है। अक्सर आप जब पेशेंट का, कोई भी पेशेंट का सर्जरी होता है तो उस वक्त जो इंजेक्शन दिया जाता है बेहोश करने के लिए, तो वो एक एनेस्थेसिया डॉक्टर ही इंजेक्शन लगाते हैं और कि पेशेंट को कितना देर के लिए बेहोश करना है, कितना देर के लिए नहीं, कब होश में लाना है, तो ये सब इंजेक्शन वगैरह दिया जाता है एनेस्थेसिया को, तो वो एनेस्थेसिया डॉक्टर के ही द्वारा तो आप इन कोर्सेज़ को कर सकते हैं। नंबर सेवेंथ पे है बीएससी इन रेडियोलॉजी। ये तो काफ़ी जानकार कोर्स है, क्योंकि रेडियोलॉजी आप अक्सर मार्केट जाते होंगे तो वहाँ रेडियो एमआरआई सेंटर वगैरह देखे होंगे, तो उसमें इसमें क्या होता है, मशीन के द्वारा इमेज लिया जाता है पेशेंट के बॉडी के अंदर का और उसके ज़रिए पता लगाया जाता है कि पेशेंट के अंदर किस चीज़ का बीमारी है। तो इसका भी काफ़ी अच्छा स्कोप है मार्केट में और सैलरी भी अच्छी खासी मिलती है। नंबर एट पे है B S in medical record technology, B M R T के नाम से इसको जाना जाता है। मेडिकल रिकॉर्ड टेक्नोलॉजी का कोर्स करते हैं तो आपको मेडिकल से रिलेटेड जो भी पेशेंट का ट्रीटमेंट होता है, जो भी चीज़ का उसका रिकॉर्ड रखना पड़ता है आपको हॉस्पिटल में, तो ये काफ़ी अच्छा इसका भी मेडिकल में स्कोप है। आपको हर एक पेशेंट का रिकॉर्ड रखना पड़ता है। नंबर नाइन्थ पे है B S in x-ray technology. X-ray वगैरह होता है तो, तो आप जानते होंगे अक्सर, तो इसमें एक्सरे टेक्नोलॉजी का भी काफ़ी अच्छा स्कोप है। इसका भी ड्यूरेशन फोर ईयर का है और बी एम आर टी का भी ड्यूरेशन फोर ईयर का है। नंबर टेंथ पे है बी एस इन ऑप्टोमेट्री। इसका भी ड्यूरेशन फोर ईयर का है ऑप्टोमेट्री का, और इसी में इंटर्नशिप वगैरह होता है। आप ऑप्टोमेट्री का कोर्स करते हैं तो आप एक ऑप्टोमेट्रिस्ट के साथ वर्क कर सकते हैं, जो आई से रिलेटेड सर्जरी वगैरह होता है तो उनमें आपको हेल्प करना होता है। आई से रिलेटेड जो भी पेशेंट आते हैं उनको आपको केयर करना पड़ता है। नंबर इलेवेंथ पे है बीएससी नर्सिंग। आप हॉस्पिटल गए होंगे तो अक्सर आप नर्स को देखा ही होगा। इसका भी ड्यूरेशन फोर ईयर का होता है। आप बहुत सारे नर्स होते हैं हॉस्पिटल में, उनका काफ़ी ज़्यादा स्कोप होता है, हर एक पेशेंट को केयर करते हैं। नर्स का तो काफ़ी अच्छा स्कोप है मार्केट में। नंबर ट्वेल्थ पे है B S in perfusion technology. इसका भी ड्यूरेशन फोर ईयर का होता है। यदि आप परफ्यूजन टेक्नोलॉजी का कोर्स करते हैं तो उसके बाद आपको हार्ट और लंग से रिलेटेड स्टडी कराया जाता है। डिटेल में आपको हार्ट और लंग से रिलेटेड नॉलेज होता है और हार्ट और लंग से रिलेटेड जो भी पेशेंट आते हैं उनको आपको ट्रीटमेंट करना होता है डॉक्टर के साथ और डॉक्टर को हेल्प करना होता है। नंबर थर्टीन्थ पे है B S in dental technology. आप B S in dental technology course कर सकते हैं। इसका भी ड्यूरेशन फोर ईयर का है। आप डेंटिस्ट के साथ वर्क कर सकते हैं। जो भी टीथ वगैरह माउथ से रिलेटेड जो भी पेशेंट आते हैं उनको आपको केयर करना होता है। नंबर फोर्टीन्थ पे है B S in rural health care. इसका भी ड्यूरेशन फोर ईयर का है। आप इन कोर्सेज को भी कर सकते हैं। और नंबर फिफ्टींथ पे है last B S in medical imaging technology. इसका भी ड्यूरेशन फोर ईयर का होता है। आप इन कोर्सेज को भी कर सकते हैं और मेडिकल के क्षेत्र में करियर बना सकते हैं। दोस्तों, इन जो भी कोर्सेज बताएँ ये काफ़ी अच्छा कोर्स है, मार्केट में काफ़ी अच्छा डिमांड है और आप आसानी से इन कोर्सेज़ को कर सकते हैं। आप बहुत कम फीस में इन कोर्सेज़ को कर लेंगे, ज़्यादा फीस की ज़रूरत नहीं होगी और इसमें ज़्यादा कंपटीशन भी नहीं है। आप आसानी से एडमिशन भी ले सकते हैं। आपकी NEET exam की भी कोई ज़रूरत नहीं है, आप बिल्कुल आराम से ले सकते हैं। आप जैसे डॉक्टर बनने के लिए कई सारे कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम से गुजरना पड़ता है, लेकिन इन सब कोर्सेस में आप आसानी से कर सकते हैं। और इसके अंदर सैलरी काफ़ी अच्छा है और जॉब स्कोप इसका डिमांड काफ़ी अच्छा है। आप इंडिया के किसी भी हॉस्पिटल में जॉब कर सकते हैं, साथ ही साथ आप फॉरेन कंट्री में जॉब कर सकते हैं और सैलरी काफ़ी अच्छा खासा आप अर्न कर सकते हैं।
इंडिया में इसका सैलरी आप पूरा डिटेल में जानना चाहते हैं, इसका salary, job scope, career demand क्या है, हॉस्पिटल में आप कैसे कितना सैलरी मिल सकता है इंडिया में, बाहर में सैलरी कितना मिलता है, इंडिया के अलावा क्या है नहीं है, ये सारे चीज़ हमारे चैनल पे अपलोड है। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और चैनल पर जा कर के देखिए, हर एक कोर्सेज़ के बारे में फुल्ली डिटेल वीडियो अपलोड है, आप देख सकते हैं। बिल्कुल आसानी से सिंपल लैंग्वेज में उसमें एक्सप्लेन किए हुए हैं, हर एक चीज़ आपको मिल जाएगा। आप हमारे चैनल पे एक बार जाइए और इन सारे कोर्सेज़ के बारे में देखिए और आप इन कोर्सेज़ को कीजिए। कई सारे लोगों को कोर्सेज़ के बारे में जानकारी नहीं होती है और वो आप अपना कैरियर नहीं चूज कर पाते हैं और वो रह जाते हैं ऐसे ही। तो आप इसके अंदर काफ़ी अच्छा सैलरी अर्न कर सकते हैं। और यदि आप इनके अंदर हायर स्टडी करते हैं जैसे पीएचडी और एमएससी वगैरह, तो आप इसके बाद टीचर या प्रोफेसर बन जाते हैं, बनने लायक हो जाते हैं और आप टीचर या प्रोफेसर के तौर पर भी जॉब कर सकते हैं किसी भी कॉलेज में या यूनिवर्सिटी में, मेडिकल कॉलेज या यूनिवर्सिटी में, किसी भी में नहीं, मेडिकल से होना चाहिए वो कॉलेज या यूनिवर्सिटी, तो वहाँ आप टीचर या प्रोफेसर के तौर पर जॉब कर सकते हैं और आप लाखों में सैलरी अर्न कर सकते हैं। इनमें से कुछ कोर्सेस paramedical के अंदर से हमने लिया है, जो आप इन कोर्सेज़ को करते हैं तो आप एक रिस्पेक्टफुल पैरामेडिक्स कहलाते हैं। और तो स्कूल मिला के ये सारे कैरियर स्कोप आपके लिए अच्छा है। कमेंट में ज़रूर बताएं कि इनमें से आपको कौन सा कोर्स पसंद आया। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, all in one study channel को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.